भारत और किस देश के बीच में सूर्य किरण दो हज़ार उन्नीस संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया? तो आंसर होगा भारत और नेपाल के बीच में। तो तीन से सोलह दिसंबर तक चला ये सूर्य किरण, जो कि भारत नेपाल के साथ करता है। अच्छा, हुआ कहाँ पे? तो नेपाल के रूपेनदेही जिले में, यानी कि नेपाल में हुआ। नेपाल की कैपिटल काठमांडू है, याद रखना सार्क का हेडक्वार्टर काठमांडू में है। करेंसी नेपाली रुपया है। प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी और प्रधानमंत्री खड़ग प्रसाद कोली है। अच्छा, नेपाल के पहले सैटेलाइट का नाम क्या है? नेपाली सेट वन। और श्रीलंका के पहले सैटेलाइट का नाम रावण वन। फिर है अभी किसे national award for excellence in journalism दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित किया है? तो आंसर है रंजना नारायण को। तो यूनाइटेड न्यूज़ ऑफ इंडिया की पत्रकार हैं रंजना नारायण और इन्हीं को इनके जीवन भर की उपलब्धियों के लिए national award for excellence in journalism दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित किया गया है। ये जो नेहा दीक्षित है, अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम अवार्ड मिला था इनको। रविश कुमार एन डी टी वी के पत्रकार हैं, इसे इस साल दो इंपॉर्टेंट अवार्ड मिले। पहला गौरी लंकेश अवार्ड मिला और एक रमन मैग्सेसे अवार्ड मिला। ये जो राजदीप सरदेसाई हैं, टुडे टीवी चैनल के पत्रकार हैं और दो हज़ार उन्नीस का भाटिया पुरस्कार मिला था इन्हें। फिर है जुलाई से सितंबर दो हज़ार उन्नीस में भारत की जी डी पी वृद्धि दर कितनी रही है? तो आंसर होगा चार पॉइंट पाँच परसेंट। मैंने आपको बताया था जुलाई अगस्त सितंबर ये साल की दूसरी तिमाही है, सेकंड क्वार्टर है, जिसमें भारत की G D P growth rate चार पॉइंट पाँच परसेंट रही है। देखो जो आपका वित्त वर्ष होता है, फाइनेंशियल ईयर होता है, एक अप्रैल से शुरू होता है, इकतीस मार्च को खत्म हो जाता है। इसको अपन ने चार तिमाही चार क्वार्टर में बांट दिया। सबसे पहला क्वार्टर, सबसे पहला तिमाही अप्रैल मई जून, फिर आएगा जुलाई अगस्त सितंबर, फिर आएगा अक्टूबर नवंबर दिसंबर, फिर जनवरी फरवरी मार्च, चार क्वार्टर हो गए। तो इससे पहले सरकार पहले क्वार्टर का जी डी पी बता चुकी है फाइव परसेंट। ये सेकंड वाला क्वार्टर है जुलाई अगस्त सितंबर वाला, इसका बताया है फोर पॉइंट फाइव परसेंट। तो आप दोनों याद रखो अभी। फिर है किसे इस साल के ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा जाएगा? तो आंसर होगा अक्कितम अच्युतन नंबूदिरी। ये प्रख्यात गांधीवादी और मलयाली लेखक हैं और इन्हें मिलेगा इस साल का ज्ञानपीठ अवार्ड। ये पचपनवा ज्ञानपीठ अवार्ड है और साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। नंबूदिरी तिरानवे वर्ष के हैं और अब तक इनकी चालीस से ज़्यादा पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी है। अच्छा, यहाँ पे लिखा है लीलाधर जगूड़ी, दो हज़ार अठारह का अट्ठाईसवां व्यास सम्मान इनको मिला था इनके काव्य संग्रह जितने लोग उतने प्रेम के लिए। मनीषा कुलश्रेष्ठ की बात करें, बिहारी पुरस्कार मिला, ये राजस्थानी है, इनका उपन्यास था स्वप्नपाश। शिवा रेड्डी, इस साल का सरस्वती सम्मान मिला इनको, तेलुगु कवि है, इनकी कविता संग्रह पक्की की ओतगिलिते के लिए। फोर्ब्स मैगजीन द्वारा जारी रियल टाइम बिलियनियर लिस्ट आई है और उसमें सबसे धनी व्यक्ति दुनिया के कौन रहे हैं? तो सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, जेफ बेजोस। अच्छा, याद रखना पिछले महीने यानी कि नवंबर में ब्लूमबर्ग ने कहा था कि बिल गेट्स सबसे धनी व्यक्ति हैं, लेकिन अभी हम दिसंबर में पढ़ रहे हैं, फोर्ब्स की मैगजीन की सूची आई है और उसने बताया है कि जेफ बेजोस सबसे धनी व्यक्ति हैं।
एक्चुअली इससे पहले भी फोर्ब्स की सूची आई थी जिसमें उसने बिल गेट्स को सबसे अमीर बताया था, लेकिन उसने अब अपडेट कर दिया अपनी लिस्ट को और जेफ बेजोस को सबसे धनी व्यक्ति बताया है। तो ब्लूमबर्ग ने अपनी लिस्ट को अभी तक अपडेट नहीं किया है, तो अभी अगर ब्लूमबर्ग के अकॉर्डिंग मानेंगे तो बिल गेट्स सबसे धनी व्यक्ति हैं, फोर्ब्स के अकॉर्डिंग मानेंगे तो जेफ बेजोस सबसे धनी व्यक्ति हैं। बात आपको समझ में आई? अच्छा, ये जो बर्नार्ड अर्नोल्ट हैं ये यूरोप के सबसे धनी व्यक्ति हैं। फिर है सबसे तेज सात हज़ार टेस्ट रन बनाने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो आंसर होगा स्टीव स्मिथ। ऑस्ट्रेलिया के हैं ये स्टीव स्मिथ और पहले ये रिकॉर्ड इंग्लैंड के वैली हैमंड के नाम था। उन्होंने एक सौ इकतीस पारियों में सात हज़ार रन बनाए थे और अब स्टीव स्मिथ ने एक सौ छब्बीस पारियों में ये रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। अच्छा, हमारे जो वीरेंद्र सहवाग है एक सौ चौंतीस पारियों में सात हज़ार रन बनाने वाले तीसरे सबसे तेज बैट्समैन है। अच्छा स्टूडेंट्स, आप लोगों को याद दिला दूं, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर देना अपने दोस्तों में। मैं आपको अभी इसलिए बता रहा हूं क्योंकि लास्ट में जाकर के आप लोग भूल जाते हैं, तो इसको शेयर करना मत भूलना। बढ़ते हैं आगे। फिर है किसे पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए International Press Institute India award से सम्मानित किया गया? आंसर होगा एन डी टी वी को। तो कठुआ बलात्कार और हत्या मामले की जांच की साजिश का पर्दाफाश करने के लिए प्राइवेट न्यूज़ चैनल N D T V को पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये एन डी टी वी के पत्रकार ही हैं रवीश कुमार, जो मैंने आपको पीछे बताया था। फिर है श्रीलंका के किस पूर्व क्रिकेटर को उत्तरी श्रीलंका का गवर्नर बनाया गया है? तो आंसर होगा मुथैया मुरलीधरन। तो श्रीलंका के पूर्व क्रिकेटर हैं ये मुथैया मुरलीधरन और इन्हीं को उत्तरी श्रीलंका का गवर्नर पद पर नियुक्त किया गया है। श्रीलंका के बारे में जान लो, कैपिटल कोलंबो, इसकी कमर्शियल कैपिटल है कोलंबो। श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। सबसे इंपॉर्टेंट इसके प्रेसिडेंट और प्रधानमंत्री नए बने। प्रेसिडेंट बने हैं कौन? गोताबाया राजपक्षे, जो भी भारत की यात्रा पे थे। और प्रधानमंत्री बने कौन? महिंद्रा राजपक्षे। ये दोनों भाई हैं। फिर है किस देश के किंग कार्ल सिक्सटीन गुस्ताफ और रानी सिल्विया एक दिसंबर को भारत की यात्रा पर आए थे? तो आंसर होगा स्वीडन के। तो स्वीडन के हैं ये राजा और रानी जो कि भारत की यात्रा पर आए थे। और इससे दो दिन पहले यानी कि उनतीस नवंबर को श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन नए बने अभी? गोटबाया राजपक्षे, वो भी भारत की यात्रा पर आए थे। स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम है, करेंसी है स्वीडिश। और दो हज़ार इक्कीस में स्पेशल ओलंपिक गेम्स आपके स्वीडन में ही होंगे। और स्वीडन से एक लड़की काफ़ी फेमस है, नाम है ग्रेटा थुनबर्ग। और ग्रेटा थुनबर्ग को इस साल का अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार मिला है। और ग्रेटा थुनबर्ग के साथ ही कैमरून की डिविना मलोम को भी अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार मिला है। तो ये दो नाम भी याद रखना। फिर है किस देश को पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति के लिए चुना गया? तो आंसर होगा सऊदी अरब। तो ये जो विश्व धरोहर समितियां होती है ना, साल में एक बार मिलती है और ये फाइनली डिसाइड करती है कि किस स्थल को विश्व धरोहर की सूची में शामिल करना है या नहीं करना। यूनेस्को की बात करेंगे तो United Nation Educational Scientific Cultural Organisation full form हो गया। हेडक्वार्टर फ्रांस पेरिस में है, डायरेक्टर जनरल है ऑद्रे उजाले।
फिर है अभी विश्व एड्स दिवस हमने कब मनाया? तो सबसे इंपॉर्टेंट है दिसंबर का एक दिसंबर को मनाया था। और सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी इसकी थीम। थीम क्या है? Communities make the difference. क्या है theme? Communities make the difference. तो एच I we संक्रमण के प्रचार व प्रसार और बीमारी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इसे हर साल एक दिसंबर को मनाया जाता है। एड्स की फुल फॉर्म याद रख लो, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, और एच I we की ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। याद रखना इस एक दिसंबर को ही B S F border security force ने अपना पचपनवां स्थापना दिवस भी मनाया। बी एस एफ के नए डायरेक्टर we के जौहरी बने हैं और एक दिसंबर को ही नागालैंड ने अपना स्थापना दिवस भी मनाया। फिर है अभी इराक के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया, क्या नाम है उनका? एडेल अब्दुल महदी। तो ये इराक के प्रधानमंत्री थे लेकिन अभी इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। ये जो साद हरीरी हैं लेबनान के प्रधानमंत्री थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। लेबनान की कैपिटल बेरूत होती है। फिर है एवो मोरालेस, ये बोलीविया के प्रधानमंत्री थे, इन्होंने भी अभी इस्तीफा दे दिया है। बोलीविया की कैपिटल सुक्रे होती है। और मोक्सा गिस्सी मासी, तो इन्होंने इस्तीफा नहीं दिया है, ये तो बल्कि बोत्सवाना के नए राष्ट्रपति बने हैं। बोत्सवाना की कैपिटल है गेबरॉन और इराक की कैपिटल होती है बगदाद, करेंसी है इराकी दिनार, प्रेसिडेंट कौन है? बरहम सलीह। फिर है माइक्रो क्रेडिट में कोड फॉर रेस्पॉन्सिबल लेंडिंग की स्टीयरिंग कमेटी के पहले अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आंसर होगा एच आर खान को। ये जो एच आर खान है ना, पहले आर बी आई के पूर्व डेप्यूटी गवर्नर थे और अब माइक्रो क्रेडिट में कोड फॉर रेस्पॉन्सिबल लेंडिंग की स्टीयरिंग कमेटी के पहले अध्यक्ष बन गए। देखो लेंडिंग मतलब क्या होता है, किसी को लोन देना, तो हर किसी को तो लोन नहीं दे सकते हैं, वरना उसने लोन नहीं चुकाया तो हमारा एन पी ए बढ़ जाएगा, नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो उसी के लिए एक स्टीयरिंग कमेटी बनी और उसके पहले अध्यक्ष बने हैं एच आर खान। आपको और भी बताऊं, जैसे कि नीलम साहनी आंध्र प्रदेश की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी बनी, डॉक्टर विनया शेट्टी ये अंतर्राष्ट्रीय संगठन विकास संघ की पहली भारतीय उपाध्यक्ष बनी थी, Sudhir Mittal gymnastic federation of India के अगले अध्यक्ष बने थे। फिर है दो आई I T और national council of science museum ने किस पीडिया को विकसित करने के लिए आपस में हाथ मिलाया है? तो आंसर होगा गांधी पीडिया। देखो पीडिया का मतलब मैंने आपको बताया था नॉलेज का संग्रह। तो आई I T Gandhinagar और आई I T Kharagpur, इन दोनों ने national council of science museum के साथ मिलकर के गांधी पीडिया को बनाने का निर्णय लिया है। तो यहाँ पे क्या होगा, आपको गांधी जी से रिलेटेड जो भी जानकारी चाहिए सब जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगी जो कहीं नहीं मिल सकती। फिर है अभी बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि थ्री का पहला सफल रात्रि परीक्षण कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा उड़ीसा में। उड़ीसा में कहाँ पे? अब्दुल कलाम द्वीप पर, जिसे पहले व्हीलर द्वीप के नाम से जाना जाता था। ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। और पिछले महीने नवंबर में हमने पढ़ा था कि अग्नि टू का भी डॉक्टर कलाम द्वीप पर सफल परीक्षण किया गया था, सफल रात्रि परीक्षण किया गया था। और उससे पहले पृथ्वी टू का चांदीपुर उड़ीसा से रात्रि सफल परीक्षण किया गया था। फिर है अभी भारत भ्रष्टाचार सर्वेक्षण दो हज़ार उन्नीस आया है और उसमें सबसे अधिक भ्रष्ट राज्य कौन सा बताया है? तो आंसर होगा राजस्थान। वैसे तो इस सर्वे से पता चला है कि दस सालों में करप्शन में दस प्रतिशत की कमी आई है, पर भारत में सबसे अधिक भ्रष्ट राज्य रहा है राजस्थान, जहां पे अठहत्तर परसेंट जनता ने ये स्वीकार किया है कि वो किसी काम को करवाने के लिए रिश्वत देते हैं। फर्स्ट पे राजस्थान, सेकंड पे बिहार, तीसरे पे है उत्तर प्रदेश और झारखंड तीसरे पे है।
अब ये सर्वे किसने किया? तो ये सर्वे किया है ट्रांसपेरेंसी इंस्टीट्यूट व लोकल सर्कल के द्वारा। फिर है अभी किसान अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट आई थी और उसके अनुसार वैज्ञानिक कब तक गायों की नई नस्ल विकसित करेंगे? तो आंसर होगा दो हज़ार बीस तक। तो दो हज़ार बीस तक पर्यावरण के अनुकूल गायों की नई प्रजाति विकसित की जाएगी जो तेजी से बढ़ती है और खाना भी कम खाती है। फिर है हाल ही में जारी ग्लोबल डिप्लोमेसी इंडेक्स में कौन सा देश टॉप पे है? तो आंसर होगा चाइना। तो इस इंडेक्स को जारी किया है सिडनी की लोवी इंस्टीट्यूट ने और इसमें चाइना टॉप पे है। अच्छा, ये इंडेक्स बताता क्या है? ये बताता है कि दुनिया के डिप्लोमेट यानी कि कूटनीतिक जो नेटवर्क है वो किसके बढ़ रहे हैं या किसके घट रहे हैं। मतलब दो हज़ार उन्नीस में चाइना में दो सौ छिहत्तर दूतावास हैं, एम्बेसीज हैं, और दुनिया भर में जितने भी दूतावास हैं चाइना के उनमें चाइना टॉप पर है। भारत में टोटल बारह एम्बेसीज हैं, भारत इस लिस्ट में बारहवें नंबर पे है। हमारे नई दिल्ली में टोटल एक सौ तेईस दूतावास हैं, एम्बेसीज हैं, और विश्व में बात करेंगे तो हमारे चौवन वाणिज्यिक दूतावास हैं। तो इस लिहाजा से हम बारहवें नंबर पे हैं, टॉप पे चाइना है, ये याद रखो। फिर है ग्लोबल माइग्रेशन रिपोर्ट दो हज़ार बीस के मुताबिक किस देश के प्रवासियों की तादाद सबसे ज़्यादा है? तो आंसर होगा भारत। तो इस रिपोर्ट में बताया कि भारत विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों का सबसे बड़ा देश बना हुआ है। मतलब पूरी दुनिया में भारतीय मूल के लोगों की संख्या एक पॉइंट सात पाँच करोड़ है। और ये रिपोर्ट जारी की है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन, जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। फिर है दक्षिण एशियाई खेल कहाँ पे शुरू हुए थे? तो आंसर होगा नेपाल में। तो दो हज़ार उन्नीस के साउथ एशियन गेम्स एक दिसंबर को नेपाल के काठमांडू में शुरू हुए थे, जो कि दस दिसंबर तक चले और ये इसका तेरहवां संस्करण था। अच्छा, आपको पता है ना अगले साल आपके ओलंपिक होने वाले कहाँ पे? टोक्यो में, जिसे हम कहते हैं टोक्यो ओलंपिक। अच्छा, ये समर ओलंपिक है कि विंटर ओलंपिक है? तो याद रखना ये समर ओलंपिक है और इसके शुभंकर मैस्कोट आपको याद होने चाहिए, मैंने कई बार बताया है। एक तो है मेराइटोवा और एक है सोमेटी। उसके बाद दो हज़ार बाईस में जो आपके ओलंपिक होंगे वो विंटर ओलंपिक होगा, कहाँ पे? बीजिंग में। और बीजिंग के भी मैस्कोट याद कर लो क्योंकि अभी आ गया है दो हज़ार उन्नीस में। एक तो है मुस्कुराता हुआ पांडा जिसे कहते हैं बिंग ड्वेन ड्वेन, और एक है चीनी लालटेन जिसे कहते हैं श्वेन राउंड राउंड। और दो हज़ार बाईस में ही आपके कॉमनवेल्थ गेम्स भी होंगे, कहाँ पे? बर्मिंघम यू के में। और दो हज़ार बाईस में ही एशियन गेम्स होंगे, कहाँ पे? हांगझोउ चाइना में। और दो हज़ार बाईस में जो फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप होंगे कहाँ पे होंगे? कतर में होंगे। फिर है Abu Dhabi Grand Prix Formula One race किसने जीत ली है? आंसर होगा लुइस हैमिल्टन ने। याद रखना ये इस साल की आखिरी रेस थी आपकी, इस साल में टोटल इक्कीस रेस हुई, तो ये ट्वेंटी फर्स्ट नंबर की रेस थी जिसे जीत लिया लुइस हैमिल्टन ने। कौन सी कंपनी की गाड़ी चलाते हैं? मर्सिडीज की गाड़ी चलाते हैं। ये ब्रिटेन से, ये इंग्लैंड के प्लेयर है और ये खुद इंग्लैंड के हैं। इन्होंने टोटल इक्कीस में से ग्यारह रेसेस जीती है। अच्छा, आप लोगों ने कहा था कि इस साल में जितनी भी फार्मूला वन रेसेस हुई है, कौन कौन सी हुई है, उनको किसने जीता है और कौन किस कंपनी का ड्राइवर है, इस पे कोई ट्रिक मैं आपको बना के बता दूं ताकि आपको वो याद हो जाए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आता ही आता है एग्जाम में। तो ये वीडियो मैं बना चुका हूँ, और बहुत सारे लोगों ने इसको देखा है और सबने इसको पसंद किया है। तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो वीडियो आप देख लेना, आपको सारे के सारे नाम याद हो जाएंगे, आई गारंटीड। और मैंने आपको सारे क्वेश्चन भी कराए जिस तरह से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, और उसके बाद अपनी एप्लीकेशन में सारे क्वेश्चन रख करके आपसे प्रैक्टिस भी करवाई है, आपका टेस्ट भी लगवाया है। तो अगर अभी तक आपने उसे ट्राई नहीं किया है तो उसे ट्राई जरूर कर लेना, बस एग्जाम में क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए आपका। फिर है किसे जी ट्वेंटी देशों का अध्यक्ष बनाया गया? तो आंसर होगा सऊदी अरब को। तो सऊदी अरब को जापान के बाद जी ट्वेंटी देशों का अध्यक्ष बनाया गया है और इस तरह से जी ट्वेंटी देशों का अध्यक्ष बनने वाला ये पहला अरब देश बन गया है। तो ये आप याद रखना, इंपॉर्टेंट होगा क्वेश्चन। साथ में आपको याद होगा दो हज़ार बीस में जो जी ट्वेंटी समिट होने वाला है कहाँ पे होगा? सऊदी अरब की कैपिटल रियाद में। अभी दो हज़ार उन्नीस में हुआ था ओसाका जापान में। सऊदी अरब की कैपिटल है रियाद, करेंसी है सऊदी रियाल और किंग है मोहम्मद बिन सलमान अल सऊद। याद रखना अभी महिला कार रेसिंग में हिस्सा लेने वाली सऊदी अरब की पहली महिला कौन बनी थी? तो रीमा जुमाली। फिर है अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस कब मनाया? तो आंसर होगा दो दिसंबर को। अच्छा, इसके अलावा याद रखना दो दिसंबर को दो इंपॉर्टेंट डे और मनाते हैं। एक तो है विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस और एक है नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे। फिर है हज प्रक्रिया को डिजिटल बनाने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा भारत। इसका मतलब ये हो गया कि अब भारत से जो भी हज यात्रा पे यात्री जाएंगे ना, उनकी पूरी प्रक्रिया को डिजिटली पूरा करेगा और ऐसा करने वाला पहला देश बन गया है भारत। अच्छा, हमारे अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री कौन है? मुख्तार अब्बास नकवी है। फिर है किसे नए सी जी ए यानी कि कंट्रोलर जनरल अकाउंट्स महालेखा महानियंत्रक के रूप में नियुक्त किया गया? आंसर होगा सोमा राय बर्मन को। तो ये चौबीसवीं महालेखा नियंत्रक बनी है, या यूं कह दूं कि सातवीं महिला बनी है इस पद पर आने वाली। अच्छा, सी जी ए को सी ए जी केक से कंफ्यूज मत करना, केक मतलब होता है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, जो कौन है वर्तमान में? राजीव महर्षि है। वैसे यहाँ पे देखोगे तो प्रमोद कुमार दास लिख रहा है जो कि अल्पसंख्यक मामलों के सचिव बने। Pankaj Kumar U I D A I unique identification authority of India के नए सी ई ओ बने। संजीव नंदन सहाय ऊर्जा सचिव बने थे। फिर है भारत और किस देश के बीच में मित्र शक्ति अभ्यास शुरू हुआ? तो आंसर होगा भारत करता है श्रीलंका के साथ मित्र शक्ति। ये एक दिसंबर से चौदह दिसंबर तक हुआ था। अच्छा, कहाँ पे हुआ था? तो पुणे के औंध सैन्य स्टेशन में। ये इसका सातवां संस्करण था। फिर है Syed Modi international badminton championship में महिला एकल का खिताब किसने जीता? आंसर होगा कैरोलिना मारिन ने। कैरोलिना मारिन ये स्पेन की बैडमिंटन प्लेयर है। अच्छा, ये तो बात हो गई वुमेन सिंगल की। बात करेंगे मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? तो चीनी ताइपे के वोंग जू वेई ने। इन्होंने भारत के सौरभ वर्मा को हराया। फिर है अभी अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस, international day of persons with disabilities, ये अपन ने कब मनाया? तीन दिसंबर को मनाया। फिर है किसने दो हज़ार उन्नीस का Shakti Bhatt first book prize जीता? तो आंसर होगा टोनी जोसेफ ने। तो ये इंग्लिश राइटर है टोनी जोसेफ, और इन्होंने ये बारहवां बारहवां ये बारहवां edition Shakti Bhatt first book prize जीत लिया है। ये जो पुरस्कार है ना, इन्होंने अपनी पुस्तक Early Indians the story of our ancestors and where we came from के लिए जीता है, जो उन्होंने दो हज़ार अठारह में लिखी थी। बाकी तो ये नाम मैं आपको बता ही चुका हूँ। Ranjana Narayan national award for excellence in journalism दो हज़ार उन्नीस जीता। अक्कितम अच्युतम नंबूदिरी पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता, मलयाली लेखक हैं। सुरेश कृष्णा, ये नहीं बताया मैंने आपको, ये क्वालिटी रत्न पुरस्कार इन्होंने जीता है, ये नवंबर में पड़ा था एक्चुअली। फिर है किसे अंडमान और निकोबार का चौदहवां कमांडर इन चीफ के रूप में नियुक्त किया? तो आंसर होगा लेफ्टिनेंट जनरल पोडली शंकर राजेश्वर को, शॉर्ट में बोलेंगे तो पी एस राजेश्वर। ये जो मनोज मुकुंद नरवणे है ना, ये अभी आर्मी स्टाफ के वाइस चीफ है, लेकिन हमारे जो आर्मी चीफ हैं बिपिन रावत जी अभी दिसंबर के एंड में रिटायर्ड हो जाएंगे और उनके रिटायर्ड होने के बाद जो हमारे नए आर्मी चीफ बनेंगे ना, वो यही होंगे मनोज मुकुंद नरवणे। वी के जौहरी तो आपके बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के डायरेक्टर जनरल बने इसी साल। और ये तो हम पीछे देख ही चुके हैं, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के अध्यक्ष कौन? हरिमोहन। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किसने जीती है? तो आंसर होगा कर्नाटक ने। तो इस सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी याद रखना, ये क्रिकेट में होती है और इसे जीत लिया है कर्नाटक की टीम ने। किसको हरा करके? तमिलनाडु की टीम को हरा करके। अच्छा, फर्स्ट वाले पार्ट में अपन ने पढ़ा था Syed Modi international badminton championship दो हज़ार उन्नीस जो लखनऊ में हुआ था और उसमें वुमेन सिंगल का टाइटल जीता था कैरोलिना मारिन ने, जो कि स्पेन की बैडमिंटन प्लेयर है। तो दोनों सैयद सैयद हैं, तो दोनों को याद रखना। फिर है किसने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तेरह गेंदों पर बिना रन दिए छह विकेट लेकर रिकॉर्ड बनाया? आंसर होगा अंजलि चंद। नेपाल की महिला क्रिकेटर हैं ये अंजलि चंद, और इन्होंने अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में बिना कोई रन दिए तेरह गेंदों में छह विकेट ले डाले और रिकॉर्ड बना दिया। किसके खिलाफ? मालदीव के खिलाफ। अच्छा, ये ऑप्शन के नाम भी इंपॉर्टेंट है, एक बार देख लो। बंदना, ये भी नेपाल की बच्ची है, मात्र अट्ठारह साल की, और इसी साल एक सौ छब्बीस घंटे लगातार डांस करके इन्होंने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। आरोही पंडित की बात करेंगे, अटलांटिक महासागर को अकेले पार करने वाली दुनिया की पहली महिला बनी थी। ऑप्शन सी है शिवांगी, भारतीय नौसेना में पहली महिला पायलट बनी है ये। फिर है किसे संसदीय पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए टी वी आर शेनॉय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आंसर होगा विनोद शर्मा को। तो ये हिंदुस्तान टाइम्स के पत्रकार हैं विनोद शर्मा, और संसदीय पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए पहला टी वी आर शेनॉय पुरस्कार इन्हें दिया गया। किसने दिया? हमारे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने। फिर है गूगल की जो पेरेंट कंपनी है अल्फाबेट, उसके नए सी ई ओ कौन बन गए हैं? आंसर होगा सुंदर पिचाई। तो गूगल के जो सी ई ओ हैं सुंदर पिचाई, वही गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट के भी सी ई ओ बन गए हैं, यानी कि अब ये गूगल और अल्फाबेट दोनों के सी ई ओ हैं। गूगल के फाउंडर का नाम याद रखो लैरी पेज और सर्जे ब्रिन, हेडक्वार्टर इसका कैलिफोर्निया यू एस में है। अच्छा, बात सी ई ओ की हो तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं आपको। एक हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू आया था नवंबर में, उसमें टॉप हंड्रेड सी ई ओ की लिस्ट जारी की थी और उसमें टॉप पे थे एनवीडिया के जेनसेन हुआंग, छठे नंबर पे भारतीय थे एडोब के शांतनु नारायण, सातवें नंबर पे भी भारतीय थे, भारतीय मूल के थे मास्टर कार्ड के अजय बंगा और नौवें में भी भारतीय मूल के थे माइक्रोसॉफ्ट के सत्या नडेला, यानी कि भारतीय मूल के तीन जने थे टॉप टेन में। फिर है अभी भारतीय नौसेना दिवस हमने कब मनाया? तो याद रखना चार दिसंबर को मनाते हैं इंडियन नेवी डे। अच्छा, नौसेना प्रमुख कौन है हमारे? करमबीर सिंह है। फिर है under nineteen I C C cricket world cup दो हज़ार बीस का आयोजन किस देश में होगा? तो आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका में, और ये इसका तेरहवां संस्करण होगा। और भारतीय टीम के तो कप्तान भी डिसाइड हो गए हैं, उत्तर प्रदेश के प्रियम गर्ग होंगे कप्तान। फिर है विश्व फुटबॉल का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार बैलन डी'ओर किसने जीता? आंसर होगा लियोनेल मेसी ने। तो बार्सिलोना क्लब की ओर से खेलते हैं लियोनेल मेसी, और ये किस देश के हैं? तो अर्जेंटीना के हैं। तो अर्जेंटीना के फुटबॉल प्लेयर लियोनेल मेसी ने जीता है इस बार का भी बैलन डी'ओर पुरस्कार। मैंने क्यों बोला इस बार का भी? क्योंकि ये इनका छठा बैलन डी'ओर पुरस्कार है, यानी कि छह बार ये अवार्ड जीतने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति बन गए, लियोनेल मेसी ने जीता। फिर है मॉरिशस के नए राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? आंसर होगा पृथ्वीराज सिंह रुपुन। तो मॉरिशस के नए राष्ट्रपति याद रखो पृथ्वीराज सिंह रुपुन। और कुछ समय पहले मॉरिशस के नए प्रधानमंत्री बने थे प्रवीण जुगन्नाथ। वैसे आप ऑप्शन सी देखोगे, सोफी विल्म बेल्जियम की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं और जुजाना कैपुटोवा स्लोवाकिया की पहली महिला प्रेसिडेंट है। मॉरिशस कैपिटल पोर्ट लुइस होती है, करेंसी है मॉरिशियन रुपी। प्रधानमंत्री तो यही है प्रवीण जुगन्नाथ और प्रेसिडेंट पृथ्वीराज सिंह रुपुन। फिर है क्रिसिल, जो कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, उसने वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए भारत की जी डी पी ग्रोथ rate कितना रहने का अनुमान लगाया है? आंसर होगा पाँच पॉइंट एक परसेंट। और अभी आपको याद रखना है कि आर बी आई ने भी अपनी जी डी पी ग्रोथ rate को घटा करके पाँच परसेंट कर दिया है, एस बी आई का भी पाँच परसेंट है। और जो पहला क्वार्टर रहा अप्रैल मई जून का, उसमें भी सरकार ने जी डी पी कितना बताया? पाँच परसेंट बताया। और दिसंबर की पाँच तारीख को ही हम विश्व मृदा दिवस भी मनाते हैं। फिर है दो हज़ार बीस में राष्ट्रीय सिख खेलों की मेजबानी करेगा कौन? नई दिल्ली। तो नई दिल्ली में नौ से बारह जनवरी तक होंगे नेशनल सिख गेम्स। फिर है किसे कर्मवीर चक्र अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा राहुल अधिकारी को। तो इंटरनेशनल चेंज मेकर ओलंपियाड के फाउंडर हैं ये, आई I T gold medallist भी हैं राहुल अधिकारी, और इनको एजुकेशन सेक्टर में दिए गए उनके योगदान के लिए ये सम्मान मिला है। फिर है ग्लोबल माइग्रेशन फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किस देश में किया गया? तो आंसर होगा बांग्लादेश में, जिसमें माइग्रेशन यानी कि प्रवासन के ऊपर पंद्रह फिल्में दिखाई गई थी। बात फिल्म फेस्टिवल की है तो तीन पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। एक तो गोवा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल याद रखो, जिसमें ये नवंबर में हुआ था और फोकस कंट्री रहा था रशिया। वहीं नवंबर में कोलकाता इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल भी हुआ था, उसमें फोकस कंट्री रहा था जर्मनी। गुवाहाटी फिल्म फेस्टिवल जो हुआ था उसमें फोकस कंट्री रहा था ईरान। फिर है hand in hand exercise दो हज़ार उन्नीस भारत और किस देश के बीच में शुरू हुआ? तो आंसर होगा चाइना। भाई चाइना और भारत के बीच में होता है ये हैंड इन हैंड एक्सरसाइज, जो सात से बीस दिसंबर तक चला था। अच्छा, हुआ कहाँ पे था? तो ये मेघालय के उमरोई में हुआ। और आपको याद होगा मेघालय के उमरोई में सितंबर में ही एक एक्सरसाइज हुआ था, नाम है उसका मैत्री एक्सरसाइज। किसके बीच में होता है? इंडिया और थाईलैंड के बीच में।
फिर है विश्व मिट्टी दिवस, वर्ल्ड सॉइल डे हमने कब मनाया? आंसर होगा पाँच दिसंबर को। और पाँच दिसंबर को इंटरनेशनल वॉलंटियर्स डे, अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस भी मनाया, जिसकी थीम थी volunteers for an inclusive future. फिर है किस राज्य में भारत के पहले समुद्री संग्रहालय की स्थापना की जाएगी? आंसर होगा गुजरात में। तो भारत और पुर्तगाल सरकार समुद्री अध्ययन करने के लिए और समुद्री पुरातत्व को बढ़ावा देने के लिए गुजरात के लोथल में भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री विरासत संग्रहालय की स्थापना करेगा। गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है और गांधीनगर गुजरात का पहला केरोसिन मुक्त जिला भी है। गवर्नर आचार्य देवव्रत है, मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी। अच्छा स्टूडेंट्स, आप लोगों को याद दिला दूं, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर देना अपने दोस्तों में। मैं आपको अभी इसलिए बता रहा हूं क्योंकि लास्ट में जाकर के आप लोग भूल जाते हैं, तो इसको शेयर करना मत भूलना। बढ़ते हैं आगे। फिर है किसे ई टी यानी कि Economic Times life time achievement award से सम्मानित किया गया था? तो आंसर होगा अरुण जेटली जी को। तो पूर्व वित्त मंत्री स्वर्गीय अरुण जेटली जी को लोक सेवा दो हज़ार उन्नीस के लिए Economic Time life time achievement award से सम्मानित किया गया। ये पुरस्कार उनकी पत्नी संगीता जेटली को दिया गया। साथ में याद रखना, दिल्ली का जो फिरोज शाह कोटला स्टेडियम है उसका नाम अरुण जेटली जी के नाम पर रख दिया गया है। फिर है किसे पेटा का person of the year award से सम्मानित किया गया? आंसर होगा जोकिन राफेल फिनिक्स को। तो इनका एक कैरेक्टर है मूवी में जोकर, उसके नाम से काफ़ी फेमस है। ये एक अमेरिकन एक्टर है जोकिन राफेल फिनिक्स, और इन्हीं को पेटा यानी कि people for the ethical treatment of animal के person of the year two thousand nineteen award से सम्मानित किया गया है। और पिछले महीने नवंबर में ही अपन ने पढ़ा था कि विराट कोहली को भी टू थाउजेंड नाइनटीन का PETA India's person of the year award दिया गया था। फिर है किस राज्य ने स्कूली छात्रों की सहायता के लिए मधु एप्लीकेशन लॉन्च की? आंसर होगा उड़ीसा। तो ये एक e learning mobile phone application है जो स्कूली छात्रों को उनके सब्जेक्ट्स को बेहतर तरीके से समझने में उनकी मदद करेंगे। फिर है आर बी आई ने चालू वित्त वर्ष के लिए जी डी पी ग्रोथ रेट घटाकर कितनी कर दी है भारत की? तो आंसर होगा फाइव परसेंट। पहले इसने सिक्स पॉइंट वन परसेंट कहा था, लेकिन अब फाइव परसेंट कर दिया है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की भी फाइव परसेंट ही है, मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने भी भारत की जी डी पी फाइव परसेंट ही बता रखी है। फिर है फसाई ने किस स्टेशन को देश के पहले ईट राइट स्टेशन के रूप में प्रमाणित किया है? आंसर होगा मुंबई सेंट्रल को। एक्चुअली फसाई के द्वारा ईट राइट मूवमेंट शुरू किया गया था और उसी के अंतर्गत ईट हेल्दी ईट सेफ, यानी कि रेल में जो खाना मिलता है ना वो हेल्दी भी हो और सेफ भी हो, और इसी के लिए फसाई ने मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन को फोर स्टार रेटिंग के साथ ईट राइट स्टेशन का टैग भी दिया है। और इस तरह से ईट राइट टैग पाने वाला मुंबई सेंट्रल स्टेशन देश का पहला स्टेशन बन गया है। फसाई मतलब एफ एस एस I मतलब Food Safety and Standard Authority of India. इसके अध्यक्ष हैं रीता तांतिया और सी ई ओ हैं पवन कुमार अग्रवाल। फिर है डिक्शनरी डॉट कॉम ने किस शब्द को दो हज़ार उन्नीस का वर्ड ऑफ the year चुना है? आंसर होगा अस्तित्व को, एग्जिस्टेंशियल। इसी के साथ याद रखो नवंबर पे अपन ने पढ़ा था ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने इस साल का वर्ड ऑफ the year चुना था क्लाइमेट इमरजेंसी को, और एक क्लाइमेट स्ट्राइक ये वर्ड ऑफ the year रहा था कॉलिंस डिक्शनरी का।
फिर है भारत और किस देश के बीच में इंदिरा दो हज़ार उन्नीस अभ्यास होगा? तो आंसर होगा रशिया। तो भारत और रशिया के बीच में होता है ये इंदिरा अभ्यास। ये एक त्रि सेवा यानी कि ट्राई सर्विस एक्सरसाइज है। ट्राई सर्विस मतलब हो गया इसमें दोनों देशों की तीनों सेनाएं पार्टिसिपेट करती है। ये दस दिसंबर को शुरू हुआ जो कि उन्नीस दिसंबर तक चला। अच्छा, ये शुरू कहाँ पे हुआ? तो ये तीन जगह शुरू हुआ, एक तो बबीना में झांसी के पास में, एक पुणे में और एक गोवा में। देखो भारत ट्राई सर्विस एक्सरसाइज एक तो रशिया के साथ करता है, ये इंदिरा जिसका नाम है, और पहली बार हमने शुरू किया है अमेरिका के साथ भी एक ट्राई सर्विस जो हमने नवंबर में किया था जिसका नाम है टाइगर ट्रियम, जो हुआ था आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम और काकीनाडा में। फिर है top hundred city destination ranking में भारत का कौन सा शहर टॉप टेन में पहुंचा? आंसर होगा दिल्ली। तो अभी यूरो मॉनिटर इंटरनेशनल ने top hundred city destination ranking जारी की थी और इसमें दिल्ली आठवें स्थान पर रहा, यानी कि टॉप टेन में। इसमें टॉप पे था हांगकांग। फिर है वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक यानी कि ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में भारत किस स्थान पर रहा है? आंसर होगा पांचवें स्थान पर। आपको याद होगा इस साल यूनाइटेड नेशन जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यानी कि कोप ट्वेंटी फाइव चिले में होना था, लेकिन वो कहाँ पे हो रहा है? स्पेन की राजधानी मैड्रिड में हो रहा है, क्योंकि चिले में मना कर दिया गया है कि हम नहीं करेंगे। तो वहीं पर उसी सम्मेलन में ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स जारी किया गया और उस इंडेक्स में ये पता चला कि जलवायु परिवर्तन से, क्लाइमेट चेंज के कारण सबसे ज्यादा कौन सा देश प्रभावित हुआ है, यानी कि सबसे ज्यादा तबाही, सुनामी, भूस्खलन, ये सबसे ज्यादा कहाँ पे हुए हैं? ये हुए हैं जापान में, फिर फिलीपींस में तीसरे नंबर पे, जर्मनी में, और भारत इसमें पांचवें स्थान पर रहा है। ये रिपोर्ट जारी की है जर्मन वॉच संगठन ने। फिर है विश्व मलेरिया रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस किसने जारी की? तो आंसर होगा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। और इस रिपोर्ट में बताया है कि देश में दो हज़ार अठारह में दो हज़ार सत्रह के मुकाबले मलेरिया के मामलों में कमी आई है, यानी कि मलेरिया प्रभावित दुनिया के टॉप फोर कंट्रीज में अब भारत नहीं है। अच्छा, सबसे ज्यादा मलेरिया के मामले कहाँ पर है? अफ्रीकी देश घाना और नाइजीरिया में। अच्छा, वर्ल्ड मलेरिया डे कब मनाया अपन ने? पच्चीस अप्रैल को। और इसकी थीम भी याद रखो, zero malaria starts with me. World Health Organization का हेडक्वार्टर याद रख लो, जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, और डायरेक्टर जनरल है तेद्रोस अधानोम जो कि इथोपिया से हैं। फिर है किसे नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया? आंसर होगा लिनी पुत्तुसेरी को। आपको याद होगा दो हज़ार अठारह में निपा वायरस दक्षिण में काफ़ी फैला था और केरल में निपा वायरस से पीड़ित मरीजों का इलाज करते हुए एक नर्स की मौत हो गई थी। तो उस नर्स का नाम था लिनी पुत्तुसेरी। तो अब उन्हें मरणोपरांत नेशनल नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया। और ये फ्लोरेंस नाइटिंगेल वो महिला थी, आप कह दो मॉडर्न, और ये जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल है जो सबसे पहली नर्स थी और उन्हीं के सम्मान में ये पुरस्कार दिया जाता है। और इनका जन्म हुआ था बारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को, इसीलिए बारह मई को हर साल हम इंटरनेशनल नर्स डे भी मनाते हैं। फिर है किसे दो हज़ार उन्नीस की सर्वश्रेष्ठ गूगल ऐप के लिए चुना गया है? तो आंसर होगा शिल्पा शेट्टी ऐप को। तो बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं शिल्पा शेट्टी और इनकी फिटनेस एप्लीकेशन है जिसका नाम है शिल्पा शेट्टी ऐप। तो इसी एप्लीकेशन को गूगल प्ले की दो हज़ार उन्नीस की सर्वश्रेष्ठ ऐप के लिए चुना गया है।
फिर है अभी दिसंबर में ही नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा लंदन में, यू के के लंदन में। नाटो मतलब नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर याद रख लो ब्रुसेल बेल्जियम में है। और इसी साल इसका एक नया देश मेंबर बना था तीसवें नंबर का, मैसेडोनिया। और इसी साल नाटो के सैन्य अधिकारी कौन बने थे? अमेरिका वायुसेना के जनरल टॉड वॉल्टर्स। फिर है पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो आंसर होगा गुलजार अहमद। तो अभी तक पाकिस्तान के चीफ जस्टिस थे आसिफ सईद खोसा, जो अभी दिसंबर में ही रिटायर्ड हो जाएंगे और इक्कीस दिसंबर को गुलजार अहमद पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस बन जाएंगे। अच्छा, भारत के नए चीफ जस्टिस अभी नवंबर में बने थे कौन? शरद अरविंद बोबड़े। ये फोर्टी सेवेंथ नंबर के हैं और ये नागपुर से हैं। फिर किस देश ने पहली बार जीवित व्यक्ति को सम्मानित करने के लिए एक स्मारक सिक्का बनाया है? तो आंसर होगा स्विट्जरलैंड ने। तो स्विट्जरलैंड की सरकार ने स्विस के star tennis player Roger Federer के सम्मान में बीस फ्रैंक बीस फ्रैंक वैल्यू का चांदी का सिक्का बनाया है। और इस तरह से रॉजर फेडरर स्विट्जरलैंड के पहले व्यक्ति बन गए, पहले जीवित व्यक्ति बन गए हैं जिनके सम्मान में स्विट्जरलैंड ने एक स्मारक सिक्का बनाया है। फिर है मध्य प्रदेश के किस जिले में अवंती मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया गया? आंसर होगा देवास। तो ये जो अवंती मेगा फूड पार्क है ना, ये मध्य भारत का पहला मेगा फूड पार्क है जो इक्यावन एकड़ से अधिक क्षेत्रफल में फैला हुआ है और इसका उद्घाटन किया मध्य प्रदेश के देवास में हमारी food processing minister Harsimrat Kaur Badal ने, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है भटिंडा पंजाब। फिर है यूनिसेफ के डेनी काए मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? आंसर होगा प्रियंका चोपड़ा को। आपको बता दूं प्रियंका चोपड़ा यूनिसेफ की गुडविल एम्बेसडर भी है। यूनिसेफ यानी कि United Nation International Children's Emergency Fund, headquarter इसका न्यूयॉर्क में है और इसकी हेड कौन है? हेनरिटा एच फोरे। तो गाइज ये लीजिए दिसंबर के फर्स्ट वीक का जो भी इंपॉर्टेंट current affairs थे वो मैंने आपको कंप्लीट करवा दिए हैं। ये इसका सेकंड पार्ट था, फर्स्ट पार्ट हम ऑलरेडी देख चुके हैं। दो पार्ट बनाने का मकसद मेरा इतना ही था कि जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैं उन्हें छोड़ना नहीं चाहता था, वरना top twenty top twenty five करके मैं भी ला सकता था, लेकिन उससे काफी कुछ क्वेश्चंस थे जो आपके छूट जाते। जब वन लाइनर में आपका रिवीजन करवा ही रहा हूँ तो क्वेश्चन को क्यों छोड़ना। लेकिन जब मंथ के एंड में अगर आप लोग कहोगे रेस्पॉन्स अगर आप लोगों का अच्छा रहता है, वीकली इसलिए मैं लेकर के आ रहा हूँ, एक बार आप लोगों का रेस्पॉन्स पता लग जाए, तो अगर मंथ के लास्ट में बनता है तो इसमें से भी कुछ क्वेश्चन हम हटा सकते हैं जो इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, उसमें केवल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ही रखेंगे। हो सकता है टॉप थ्री हंड्रेड का बन जाए, टॉप टू हंड्रेड का बन जाए, वो डिपेंड करेगा। तो प्लीज़ आप इन वीडियोस को शेयर ज़रूर करें अगर आप लोग चाहते हो कि मंथ के एंड में भी आप लोगों के लिए क्वेश्चन का वीडियो बनाया जाए। Thank you guys. फिर अभी किस राज्य में हॉर्नबिल फेस्टिवल शुरू हुआ है? तो आंसर होगा नागालैंड में। तो नागालैंड में शुरू हुआ है ये हॉर्नबिल फेस्टिवल, जो कि इसका बीसवां संस्करण है, जो कि एक दिसंबर को शुरू हुआ था और दस दिसंबर तक चला। अच्छा, एक दिसंबर को नागालैंड ने अपना स्थापना दिवस भी मनाया था। अच्छा, इसके अलावा याद रखना एक पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल भी होता है, वो होता है अरुणाचल प्रदेश में। हॉर्नबिल एक पक्षी है जो कि स्टेट एनिमल है अरुणाचल प्रदेश का। नागालैंड की कैपिटल है कोहिमा, मुख्यमंत्री हैं नेफ्यू रियो और गवर्नर कौन है? R N Ravi.
फिर है अभी कैग ने एक रिपोर्ट जारी की है और उसमें बताया कि रेलवे का वित्त वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह में परिचालन अनुपात ऑपरेटिंग रेशो कितना रहा है। आंसर होगा अट्ठानवे पॉइंट चार चार परसेंट। कैग यानी कि कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल यानी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, तो इसने एक रिपोर्ट जारी की है और उसमें बताया कि रेलवे का वित्त वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह में ऑपरेटिंग रेशो अट्ठानवे पॉइंट चार चार परसेंट रहा है, जो कि पिछले दस सालों में सबसे खराब है। अच्छा, क्या मतलब हो गया इसका ऑपरेटिंग रेशो का? मतलब रेलवे ने सौ रुपए कमाने के लिए अट्ठानवे पॉइंट चार चार रुपए खर्च कर दिए। कैग कौन है हमारे? राजीव महर्षि हैं। और पिछले फर्स्ट वाले पार्ट में मैंने आपको बताया था एक अपॉइंटमेंट सी जी ए का, कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, लेखा महानियंत्रक कौन बनी थी? सोमा राय बर्मन, वो भी याद रखो। फिर है एशियन डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर होगा मसात्सुगु असाकावा को। ये मैं आपको पहले भी बताया था कि अभी तक जो एशियन डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष थे ताकेहिको नाकाओ, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, लेकिन वो सोलह जनवरी दो हज़ार बीस तक अपने पद पर बने रहेंगे और उनके हटने के बाद एशियन डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष बन जाएंगे मसात्सुगु असाकावा। ये एशियन डेवलपमेंट बैंक के दसवें अध्यक्ष होंगे। एशियन डेवलपमेंट बैंक याद रखो इसका हेडक्वार्टर है मनीला, फिलीपींस में। प्रश्न है कि अभी किसे पचासवें फिट इंडिया प्लॉगिंग रन का प्लॉगिंग राजदूत बनाया गया है? तो सही उत्तर होगा रिपु दमन बेवली को। अब आपको यहाँ पे जानना होगा कि ये प्लेग प्लॉगिंग रन क्या होता है। जब आप जॉगिंग कर रहे हो, जॉगिंग करने के साथ साथ में आप कचरा भी उठाते हुए चल रहे हो, तो उसे कहते हैं प्लॉग रन। और रिपु दमन बेवली को खेल व युवा मामलों के मंत्रालय द्वारा प्लॉगिंग एम्बेसडर बनाया गया है। यहाँ पे आप देख रहे हो शिल्पा अग्रवाल, ये फिट इंडिया मूवमेंट की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी, और एलेंगबाम वेलेंटीना देवी मणिपुर की ग्रीन एम्बेसडर बनी थी। फिर है अभी अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमानन उड्डयन दिवस यानी कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा सात दिसंबर को, जिसकी थीम रही थी seventy five years of connecting the world. अच्छा, सात दिसंबर को एक और इंपॉर्टेंट डे मनाया था अपन ने, सशस्त्र सेना झंडा दिवस, आर्म्ड फोर्स फ्लैग डे। फिर है किसे गृह मंत्रालय में वरिष्ठ सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? आंसर होगा के विजय कुमार को। तो अब ये जम्मू कश्मीर और उग्रवाद प्रभावित राज्यों के सुरक्षा संबंधी मामलों पर मंत्रालय को सलाह देंगे। अच्छा, हरिमोहन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के चेयरमैन बने थे और V K Johri border security force के डायरेक्टर जनरल बने थे और मनोज मुकुंद नारावणे ये अभी तो आपके आर्मी स्टाफ के वाइस चीफ है, लेकिन अभी आपको पता है जो हमारे आर्मी चीफ है कौन, बिपिन रावत जी, अभी दिसंबर में रिटायर्ड हो जाएंगे, तो उनके बाद जो हमारे अगले आर्मी चीफ बनेंगे वो यही होंगे, मनोज मुकुंद नारावणे। और जो बिपिन रावत हैं वो पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनेंगे। फिर है हाल ही में जारी सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन की सूची में शीर्ष पे कौन सा स्टेशन रहा है? सही उत्तर होगा अंडमान निकोबार का अबरडीन पुलिस थाना। तो अभी गृह मंत्रालय ने देश में सर्वश्रेष्ठ कार्य करने वाले दस पुलिस थानों की सूची जारी की है और उसमें टॉप पे रहा है अंडमान निकोबार का अबरडीन पुलिस थाना। सेकंड नंबर पे गुजरात का बालसीनोर थाना है और थर्ड नंबर पे मध्य प्रदेश का अजक बरहानपुर थाना।
फिर है हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार बायोमेट्रिक उपयोग के मामले में भारत कौन से स्थान पर है? सही उत्तर होगा पांचवें स्थान पे। तो ब्रिटेन की एक टेक रिसर्च फर्म है कंपैरिटेक, उसने एक रिपोर्ट जारी की है और उसमें बताया है कि लोगों की गोपनीयता और बायोमेट्रिक डेटा कलेक्शन के मामले में भारत पांचवें स्थान पर है और सबसे खराब देश है चाइना, सेकंड नंबर पे मलेशिया, थर्ड नंबर पे पाकिस्तान और चौथे नंबर पे यू एस ए और पांचवें नंबर पे भारत। जबकि बायोमेट्रिक डेटा के संग्रह, उसके भंडारण और उपयोग के मामले में टॉप फाइव देशों में फर्स्ट नंबर पे आयरलैंड है, सेकंड पे पोर्टुगल, तीसरे पे सिप्रस, फिर ब्रिटेन, फिर रोमानिया। तो इंडिया की पोजीशन याद रखो फिफ्थ नंबर पे। फिर है भारत का पहला एक्वा लैब किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? आंसर होगा देहरादून में। अब ये एक्वा लैब क्या होता है? तो देखो ये एक तरह की लेबोरेटरी है, लैब है, जिसमें नदियों का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाएगा। मुख्य रूप से वो नदियां जो कि गंगा की सहायक नदियां हैं, ट्रिब्यूटरी है। तो भारत की पहली एक्वा लैब कहाँ बनेगी? उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में। और देहरादून से कुछ याद आया होगा, पहला हेलीकॉप्टर समिट भी आपका देहरादून में ही हुआ था। उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून, मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत है और गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। अच्छा स्टूडेंट्स, आप लोगों को याद दिला दूं, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों में। मैं आपको अभी इसलिए बता रहा हूं क्योंकि लास्ट में जाकर के आप लोग भूल जाते हैं, तो इसको शेयर करना मत भूलना। बढ़ते हैं आगे। फिर है अभी तेलंगाना कैरोइट ऑफ प्रोग्रेस नाम की पुस्तक को किसने लिखा है? सही उत्तर होगा श्रीधर राव देशपांडे ने। तो अभी तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं चंद्रशेखर राव और इन्होंने कालेश्वरम प्रोजेक्ट पर तेलुगु में एक पुस्तक जिसका नाम क्या है, तेलंगानाज कैरोइट ऑफ प्रोग्रेस, इसको रिलीज किया है। और लेखक का नाम याद रखना श्रीधर राव पांडे। वैसे यहाँ पे आप ऑप्शन देखो B Arup Jyoti Saikia, the unquiet river a biography of the Brahmaputra को लिखा इन्होंने। अभिजीत बनर्जी की बात कर लेंगे, good economics for hard time नाम की बुक को लिखा और दो हज़ार उन्नीस का अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज भी मिला था इनको। इनके साथ दो जनों को और मिला था, एक है एस्टर डुफ्लो और एक माइकल क्रेमर को। फिर एक काशीनाथ पंडित, द, इन्होंने बुक लिखी जिसका नाम है ten studies in Kashmir history and politics, Jammu Kashmir की हिस्ट्री के बारे में ये। फिर अभी किस भारतीय हॉकी प्लेयर को एफ I H यानी कि international hockey federation player of the year के लिए नॉमिनेट किया गया? तो आंसर होगा मनप्रीत सिंह को। तो भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान है मनप्रीत सिंह और इन्हीं को अभी हाल ही में F I H international hockey federation ने वर्ष का player of the year award के लिए नॉमिनेट किया है। साथ में आप याद रखो कि हमारी पुरुष हॉकी टीम के कोच कौन है, इसी साल बने थे ऑस्ट्रेलिया के ग्राहम रीड। और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की बात करेंगे, हेडक्वार्टर इसका लाउसेन स्विट्जरलैंड में है, इसके प्रेसिडेंट है नरेंद्र बत्रा। फिर है हाल ही में जारी ई कॉमर्स इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पर रहा है? सही उत्तर होगा सेवेंटी थर्ड नंबर पर रहा है भारत। तो अभी business consumer e commerce index दो हज़ार उन्नीस जारी हुआ है और इसमें भारत सेवेंटी थर्ड नंबर पर रहा है टोटल एक सौ बावन कंट्रीज में से, जिसमें टॉप पर रहा है नीदरलैंड। अच्छा, इसमें बताया गया गया इंडेक्स में कि किस देश में इंटरनेट शॉपिंग कितनी ज्यादा होती है और ये रिपोर्ट जारी की है United Nation Conference on Trade and Developments ने, जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो याद रखना ई कॉमर्स में भारत सेवेंटी थर्ड नंबर पे है।
फिर है हाल ही में किसे सीयू का फा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सही उत्तर होगा डॉक्टर पद्मेश्वर गोगोई को। तो असम के गोलाघाट में सीयू का फा समन्वय क्षेत्र में आयोजित एक कार्यक्रम में प्रसिद्ध शिक्षाविद डॉक्टर पद्मेश्वर गोगोई को सीयू का फा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अच्छा, ऑप्शन पे अगर जाओगे आप तो अक्कितम अच्युतम नंबूदिरी दिख रहा है, पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला इनको, मलयाली लेखक हैं ये। फिर है Ranjana Narayan, national award for excellence in journalism दो हज़ार उन्नीस मिला इनको। सुरेश कृष्णा क्वालिटी रत्न पुरस्कार मिला था इनको। फिर है the vault of Vishnu पुस्तक के लेखक कौन है? सही उत्तर होगा अश्विन सांघी। तो the vault of Vishnu नाम की पुस्तक को लिखा है अश्विन सांघी ने, जिसे रिलीज किया जाएगा दो हज़ार बीस में। जनवरी में आपको याद हो तो जयपुर, राजस्थान का जो जयपुर है वहां पे जयपुर फिल्म फेस्टिवल होगा। तो जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल होगा अगले साल जनवरी में राजस्थान में, वहां पे इसको रिलीज किया जाएगा। अच्छा, वैसे आप जनरली याद रख सकते हो, भगवान के ऊपर जो किताबें लिखते हैं ना, कभी आपको एग्जाम में ऐसा प्रश्न आ जाए तो दो ही लोगों के नाम इंपॉर्टेंट होते हैं, एक तो अमित त्रिपाठी और एक ये अश्विन सांघी, जो भगवान के ऊपर किताबें लिखते हैं और काफी फेमस है। अच्छा, ऑप्शन ए देखो, टॉनी जोसेफ, इनको भी दो हज़ार उन्नीस का Shanti Bhatt first book prize मिला था उनकी book early Indians the story of our ancestors and where we came from के लिए। ऑप्शन बी है Arup Jyoti Saikia, the unquiet river a biography of the Brahmaputra लिखी थी इन्होंने। ऑप्शन डी है Prashant Kidambi, cricket country the untold history of the first all India team, ये बुक इन्होंने लिखी थी और ये बुक अभी न्यूज में रही थी क्योंकि इस बुक को विजडन इंडिया ने book of the year दो हज़ार उन्नीस चुना था। फिर है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आंसर होगा ऑप्शन डी गिरीश चंद्र चतुर्वेदी को। अच्छा, गिरीश चंद्र चतुर्वेदी और गिरीश चंद्र मुर्मू में आप कंफ्यूज मत कर देना, गलती मत कर देना, क्लियर रखना। जम्मू कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं गिरीश चंद्र मुर्मू और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अध्यक्ष बने हैं गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। और हरिमोहन तो मैंने आपको बता ही दिया, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के चेयरमैन है। नीलम साहनी आपको पता ही है, आंध्र प्रदेश की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी, मुख्य सचिव बनी है ये। फिर है हाल ही में पुरुष ओ डी आई की पहली महिला मैच रेफरी कौन बनी है? तो आंसर होगा जी एस लक्ष्मी। तो भारत की जी एस लक्ष्मी आठ दिसंबर को यूनाइटेड अरब अमीरात में जो आई सी सी पुरुष वनडे हुआ था उसमें मैच रेफरी बनने वाली पहली महिला बनी थी। ये यूनाइटेड अरब अमीरात में शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में यूनाइटेड अरब अमीरात और अमेरिका के बीच में खेला गया एक मैच था जिसमें वो रेफरी बनी थी। और इनका नाम तो आपको वैसे भी याद होगा क्योंकि इसी साल आई सी सी के मैच रेफरी पैनल में नियुक्त होने वाली ये पहली महिला बनी थी। वैसे ऑप्शन ए देखो, स्टेफनी फ्रापर्ट, ये फ्रांस की है और ये फुटबॉल मैच में रेफरी बनने वाली पहली महिला बनी थी। ऑप्शन सी है क्लेयर पुलोसाक, ये ऑस्ट्रेलिया से है और पुरुष वनडे में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला बनी थी। और ऑप्शन डी क्या है, सोफी विल्म, ये बेल्जियम की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी। फिर है अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा नौ दिसंबर को। इसकी थीम भी थी यूनाइटेड अगेंस्ट करप्शन।
फिर है sixty eighth Miss Universe दो हज़ार उन्नीस का खिताब किसने जीता? आंसर होगा जोजी बिनी टुंजी ने। तो जोजी बिनी टुंजी ये किस देश की है? ये साउथ अफ्रीका की है और दो हज़ार उन्नीस के मिस यूनिवर्स का खिताब जीता इन्होंने। और भारत की वर्तिका इसमें टॉप ट्वेंटी में रही थी। ऑप्शन ए सुमन राव है, मिस इंडिया दो हज़ार उन्नीस का खिताब जीता था इन्होंने, राजस्थान से हैं ये। ऑप्शन बी है विदिशा बालियान, ये उत्तर प्रदेश से हैं, मुजफ्फरनगर से, और मिस डेफ चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय बनी थी ये। फिर है किस देश के छात्रों के द्वारा विकसित ड्यूचीफैट थ्री नाम का जो उपग्रह है उसको इसरो के श्री हरिकोटा से लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा इजराइल। तो इजराइल के स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने एक सैटेलाइट बनाया जिसका नाम रखा ड्यूचीफैट थ्री और ये इजरायली छात्रों के द्वारा निर्मित सीरीज का तीसरा सैटेलाइट है। ये एक रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है जिसके माध्यम से देश के सभी स्कूल के स्टूडेंट्स अर्थ ऑब्जर्वेशन के माध्यम से एक्सपेरिमेंट कर पाएंगे। अब इसरो ने इसको लॉन्च किया तो इसरो के बारे में जान लो। इसरो की स्थापना नाइनटीन सिक्सटी नाइन को हुई थी। Indian Space Research Organisation full form हो गई, हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसके चेयरपर्सन है के शिवान। मोटो है इसका space technology in the service of humankind. Israel की बात करो तो इसराइल की कैपिटल जेरूसलम है, करेंसी है इजरायली न्यू शेकेल, प्रधानमंत्री है बेंजामिन नेतन्याहू। फिर है अभी फिनलैंड की सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन बन गई है? आंसर होगा सना मरीन। तो सना मरीन फिनलैंड में मात्र चौंतीस तो सना मरीन मात्र चौंतीस ईयर की है और ये फिनलैंड के प्रधानमंत्री बन गई है। और इस तरह से ये फिनलैंड की नहीं बल्कि पूरी दुनिया की सबसे कम उम्र की प्रधानमंत्री बन गई हैं। सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी की है ये। ऑप्शन ए देखो आप, जुजाना केपुटोवा स्लोवाकिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी ये। Option B Sophie Wilm Belgium की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी और ऑप्शन सी है सोहल वर्क जेवडे इथोपिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। फिनलैंड से याद रखो, कैपिटल हेलसिंकी है, करेंसी यूरो है और प्रेसिडेंट साउली निनिस्टो और प्रधानमंत्री तो यही बन गई सना मरीन। आपकी जो नोकिया फोन आते हैं ना वो फिनलैंड की कंपनी है, भारत की कंपनी नहीं है नोकिया, फिनलैंड की है वो। फिर एक किस राज्य में मानव पुस्तकालय का आयोजन किया गया? आंसर होगा कर्नाटक में। तो कर्नाटक में, अच्छा कर्नाटक में भी कहाँ, तो कर्नाटक के मैसूर में मानव पुस्तकालय का आयोजन किया गया। अच्छा मानव पुस्तकालय मतलब क्या हो गया? तो इसमें पुस्तकों के स्थान पे मनुष्यों से अपेक्षित जानकारी ली जा सकती है। मतलब जो ज्ञान है ना आप पुस्तकों से नहीं लोगे, बुकों से नहीं लोगे, मनुष्य होगा उससे आप कुछ पूछोगे वो आपको जवाब देगा। तो इस तरह से ज्ञान का आदान प्रदान होगा। और मैं आपको बता दूं इस तरह के मानव पुस्तकालय की शुरुआत हुई थी सबसे पहले डेनमार्क की कैपिटल कोपेनहेगन में सन दो हज़ार में, और आज पचासी से ज्यादा देशों में मानव पुस्तकालय काम कर रहे हैं। भारत में भी है मानव पुस्तकालय, हैदराबाद, मुंबई, दिल्ली, बेंगलुरु में आपको कई शहरों में मिल जाएंगे।
फिर है फेडरेशन ऑफ इंडियन एसोसिएशन ने किसे न्यूयॉर्क में गणतंत्र दिवस पर आमंत्रित किया? तो आंसर होगा आनंद कुमार को। तो अभी फेडरेशन ऑफ इंडियन एसोसिएशन ने सुपर थर्टी के संस्थापक आनंद कुमार को न्यूयॉर्क में जो गणतंत्र दिवस समारोह होगा ना उसमें इनवाइट किया है। और ये जो फेडरेशन ऑफ इंडियन एसोसिएशन है ये प्रवासी भारतीयों का सबसे पुराना संगठन है। और आनंद कुमार से आपको दो पॉइंट और याद रखने, इसी साल यू एस में एजुकेशन एक्सेलेंस अवार्ड भी इनको मिला था और भगवान महावीर फाउंडेशन ने महावीर अवार्ड दो हज़ार उन्नीस भी दिया था इनको। और इसी तरह से आप देखो यहाँ पे Adam Harper University of Warwick England में मैथ के असिस्टेंट प्रोफेसर है और अभी इसी साल इनको रामानुजन अवार्ड दो हज़ार उन्नीस मिला। ऑप्शन सी है गुलाब कोठारी, राजा राम मोहन रॉय पुरस्कार इनको मिला। ये गुलाब कोठारी राजस्थान पत्रिका समूह के अध्यक्ष हैं। ऑप्शन डी है सुदर्शन पटनायक, यू एस में पीपल चॉइस अवार्ड मिला इनको और दो हज़ार उन्नीस के Italian golden sand art award भी इनको मिला था। फिर है किसने बंगबंधु बांग्लादेश प्रीमियर लीग का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना जी ने। फिर है इंडिया रैंकिंग सोसाइटी की स्थापना किसको रैंक करने के लिए की गई? तो आंसर होगा शैक्षणिक संस्थानों को, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को। तो हमारे मानव संसाधन मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक और उन्होंने ही बताया कि लोकसभा में भारतीय रैंकिंग सोसाइटी की स्थापना को मंजूरी मिल गई है। तो अब एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की रैंकिंग की जाएगी। फिर है भारत में किस प्रजाति के संरक्षण के लिए ऑपरेशन क्लीन आर्ट शुरू किया गया? आंसर होगा नेवला, मैंगूज जिसे कहते हैं। तो एक्चुअली में जो आप पेंटिंग करते हो, चित्रकारी करते हो, तो उसमें जो पेंट ब्रश यूज होता है ना, उसमें नेवले के बाल यूज होते हैं, मतलब नेवले के बालों से वो आपका ब्रश बना होता है। तो भारत में हर साल लाखों नेवले मार दिए जाते हैं आपका पेंट ब्रश बनाने के लिए। तो अब क्लीन आर्ट नाम से एक ऑपरेशन चलाया गया है। मतलब क्या हो गया इसका क्लीन आर्ट, मतलब हमें ऐसी आर्ट नहीं चाहिए जिसमें नेवले खत्म हो जाएं भारत से। फिर है हाल ही में टेनिस खिलाड़ी कैरोलिन वोज्नियाकी ने संन्यास की घोषणा की है, ये किस देश की है? तो आंसर होगा डेनमार्क। तो डेनमार्क की टेनिस प्लेयर है ये कैरोलिन वोज्नियाकी और अब इन्होंने टेनिस से संन्यास की घोषणा भी कर दी है। पर याद रखना दो हज़ार बीस में जो जनवरी में आपके ऑस्ट्रेलियन ओपन होंगे ना, उसके बाद ये संन्यास लेंगी। और आपको बता दो दो हज़ार अठारह का जो ऑस्ट्रेलियन ओपन वुमेन सिंगल हुआ था वो इन्होंने ही जीता था, लेकिन दो हज़ार उन्नीस का ऑस्ट्रेलियन ओपन इन्होंने नहीं जीता था। तो किसने जीता था? नाओमी ओसाका ने जीता था, जो कि जापान की थी। कुछ और मैं आपको बता दूं, इसी साल में भाई चार ग्रैंड स्लैम हुए थे। ऑस्ट्रेलियन ओपन नाओमी ओसाका ने जीता था जो कि जापान की है। उसके बाद फ्रेंच ओपन हुआ था वो जो एशले बार्टी ने जीता था, जो कि ऑस्ट्रेलिया की टेनिस प्लेयर है। उसके बाद विंबलडन ओपन हुआ था जो कि सिमोना हालेप ने जीता था, जो कि रोमानिया की है। और लास्ट में यू एस ओपन हुआ था जो कि बियांका एंड्रूस्कू ने जीता था, जो कि कनेडियन है। तो ये भी आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर है वर्ल्ड ह्यूमन राइट डे, विश्व मानवाधिकार दिवस, ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा दस दिसंबर को। और इसकी थीम भी है youth stand up for human right. फिर है अभी किसे एंटी डोपिंग एजेंसी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो आंसर होगा सुनील शेट्टी को। और अक्षय कुमार आपकी टेफे ट्रैक्टर के टेफे जो ट्रैक्टर आते हैं उसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे। टाइगर श्रॉफ आसिक्स जो शूज़ की कंपनी है जापान की, उसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे भारत में। विकी कौशल हेवेल्स के जो ग्रूमिंग प्रोडक्ट आते हैं उसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे। अच्छा, नाडा की बात करेंगे, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं सुनील शेट्टी। तो इसकी स्थापना दो हज़ार पाँच में हुई थी, हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है और इसके सी ई ओ हैं नवीन अग्रवाल। ये तो नेशनल हो गया भाई, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, राष्ट्रीय, ठीक है, जो हमारे देश में देखती है। उसी तरह से पूरे विश्व में जो देखती है उसको कहते हैं वाडा, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। उसका हेडक्वार्टर याद रखो मॉन्ट्रियल कनाडा में है। फिर है वाडा ने किस देश पे चार सालों के लिए बैन लगा दिया है? तो आंसर होगा रशिया पे। वाडा यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। तो चार सालों पे बैन लगा दिया, इसका मतलब ये हो गया कि अब रशिया जो अगले साल दो हज़ार बीस में टोक्यो ओलंपिक होंगे, दो हज़ार बाईस में बीजिंग ओलंपिक होंगे और जो कतर फुटबॉल क्लब होगा, मतलब इन चार सालों के अंदर अंदर विश्व स्तर के जितने भी खेल प्रतियोगिताएं होंगी उसमें अब ये पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा। कौन? रशिया। और इतना ही नहीं, विश्व स्तर के कार्यक्रम में रशिया का जो फ्लैग है, ध्वज है और राष्ट्रगान है, उस पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। अच्छा, ये प्रतिबंध लगाया क्यों गया है? तो रशिया ने खिलाड़ियों का जो डोपिंग सैंपल होते थे उनके साथ छेड़खानी किए, वाडा को गलत सैंपल पहुंचाए और इसीलिए उस पर यह बैन लगाया गया है। वाडा का हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल कनाडा में बताया मैंने आपको। फिर है हाल ही में कितने राजनयिकों को the Diwali power of one पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा चार को। तो संयुक्त राष्ट्र ने चार प्रख्यात राजनयिकों को सुरक्षित एवं शांतिपूर्ण विश्व बनाने में किए गए उनके कार्यों के लिए the Diwali power of one पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित किया है। अब वो चारों के नाम क्या क्या है वो भी देख लो। तो एक तो है कजाकिस्तान के पूर्व विदेश मंत्री और यूनाइटेड नेशन में स्थायी प्रतिनिधि केराट अब्द्रेख मनोव। एक है संयुक्त राष्ट्र में साइप्रस के पूर्व स्थायी प्रतिनिधि निकोलस एमिलियो। तीसरे हैं संयुक्त राष्ट्र महासभा के बहत्तरवें सत्र के पूर्व अध्यक्ष और संयुक्त राष्ट्र में स्लोवाकिया के स्थायी प्रतिनिधि फ्रांतेसेक रोजिका। और चौथे हैं संयुक्त राष्ट्र में यूक्रेन के स्थायी प्रतिनिधि वोलोडिमिर येलचेंको। और ये the Diwali power of one पुरस्कारों को ऑस्कर ऑफ डिप्लोमेसी भी कहा जाता है, मतलब इन पुरस्कारों को ऑस्कर ऑफ डिप्लोमेसी भी कहा जाता है। फिर है किसे न्यूज ब्रॉडकास्टर्स फेडरेशन का अध्यक्ष चुना गया है? तो आंसर होगा अर्नब गोस्वामी को। तो देश के अठहत्तर से ज़्यादा समाचार चैनलों का संघ है ये न्यूज़ ब्रॉडकास्टर्स फेडरेशन और इसने अभी रिपब्लिक टीवी के प्रधान संपादक अर्नब गोस्वामी को अपने गवर्निंग बोर्ड का अध्यक्ष बनाया है। और ये जो न्यूज़ ब्रॉडकास्टर्स फेडरेशन है ये इसी साल जुलाई में ही बनाए। फिर है अमेरिका और किस देश के बीच में आयरन यूनियन ट्वेल्व नामक युद्ध अभ्यास शुरू हुआ? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। तो अमेरिका और यूनाइटेड अरब अमीरात की थल सेनाओं के बीच में आयरन यूनियन ट्वेल्व नाम का ये संयुक्त सैन्य अभ्यास है जो शुरू हुआ था।
फिर एक किसे world's leading sports tourism destination के रूप में चुना गया है? तो आंसर होगा अबू धाबी को। और ये लगातार सातवां मौका है जब अबू धाबी को इस प्रतिष्ठित पुरस्कार के लिए चुना गया है। फिर अभी सिपरी की रिपोर्ट आई है और उसके अनुसार कौन सा देश दुनिया में हथियारों का सबसे बड़ा निर्माता है? तो आंसर होगा यू एस ए। सिपरी मतलब Stockholm International Peace Research Institute, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? स्टॉकहोम स्वीडन में। और साथ में सिपरी ने यह भी बताया है कि दो हज़ार अठारह में विश्व भर में हथियारों की बिक्री में लगभग पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है और अमेरिका दुनिया में हथियारों का सबसे बड़ा निर्माता है। सेकंड पे रशिया, फिर आता है ब्रिटेन, फिर आता है फ्रांस। फिर है अभी एक घोषणा हुई है, उसके अनुसार तीस राफेल जेट्स पर किसके नाम के शुरुआती अक्षर अंकित होंगे? तो आंसर होगा बी एस धनोआ। तो हमारे पूर्व वायुसेना प्रमुख हैं बी एस धनोआ और उनके सम्मान में भारतीय वायुसेना ने तीस भारतीय लड़ाकू विमान राफेल की टेल पे बी एस लिखने का फैसला किया है। जबकि जो छह राफेल प्रशिक्षण विमान होंगे ना, उनके टेल पे वर्तमान वायुसेना प्रमुख आर के एस भदौरिया के सम्मान में आर बी लिखा जाएगा। इंडियन एयरफोर्स डे हम मनाते हैं आठ अक्टूबर को और एयर चीफ मार्शल तो आपको बता ही दिया राकेश कुमार सिंह भदौरिया है वर्तमान में। फिर december दो हज़ार उन्नीस में कौन सा देश अतुल्य भारत रोड शो दो हज़ार उन्नीस की मेजबानी कर रहा है? तो आंसर होगा सिंगापुर। तो भारत टूरिस्ट्स यानी कि पर्यटकों के लिए एक पसंदीदा देश है, तो इसे दिखाने के लिए सिंगापुर में अतुल्य भारत रोड शो का आयोजन किया गया। सिंगापुर की कैपिटल है सिंगापुर सिटी, करेंसी है सिंगापुर डॉलर और प्रेसिडेंट है हलीमा याकब। और आपके एपेक का हेडक्वार्टर भी सिंगापुर में है। फिर है हाल ही में जारी मानव विकास रैंकिंग में भारत किस स्थान पर रहा है? तो सही उत्तर होगा एक सौ उनतीस पोजीशन पर रहा है। तो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने मानव विकास रैंकिंग जारी की है और उसमें भारत के रैंक में एक पोजीशन का सुधार आया है। पहले भारत एक सौ तीस नंबर पे था, अब एक सौ उनतीस नंबर पे आ गया है। इसका मतलब ये हो गया कि भारत के लाखों लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। टॉप पे नॉर्वे है, भारत एक सौ उनतीस पे है। और रिपोर्ट में बताया कि दक्षिण एशिया में पूरी दुनिया के मुकाबले बेहतर ग्रोथ देखने को मिली है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की बात करेंगे, इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और इसके हेड है एकिम स्टेनर। फिर है अभी किस देश में सत्ताईस साल में पहली बार पोलियो का पहला मामला दर्ज किया गया? तो आंसर होगा मलेशिया में। एक्चुअली मलेशिया में नाइनटीन नाइंटी टू में पोलियो का अंतिम मामला आया था और उसके बाद से आ, सन दो हज़ार में मलेशिया को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया क्योंकि पोलियो का कोई मामला देखा नहीं गया, और अब जाकर के मलेशिया में पोलियो का मामला सामने आया है। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट बनेगा भाई। अच्छा चलो एक और बात जान लो कि वर्ल्ड पोलियो डे कब मनाते हैं? तो चौबीस अक्टूबर को मनाते हैं वर्ल्ड पोलियो डे। मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर है, करेंसी है मलेशिया रिंगित और नए किंग बने इसी साल सुल्तान अब्दुल्ला।
हाल ही में हुए तेरहवें दक्षिण एशियाई खेलों में टॉप पे कौन सा देश रहा? तो आंसर होगा भारत रहा है। अच्छा, पहले तो ये भी याद हो कि ये जो तेरहवें एशियन गेम्स हुए हैं कहाँ पे हुए हैं? नेपाल में हुए हैं। और भारत टॉप पे रहा है तो भारत ने कितने गोल्ड जीते ये आप जान लो। एक सौ चौहत्तर गोल्ड जीते हैं, नब्बे सिल्वर और पैंतालीस ब्रॉन्ज, और भारत टॉप पे रहा है। गोल्ड आप याद रखना एक सौ चौहत्तर गोल्ड। फिर है अभी अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा ग्यारह दिसंबर को, और इसकी थीम भी है माउंटेन मैटर्स फॉर यूथ। फिर है अभी किसने लंदन चेस क्लासिक खिताब जीता है? तो आंसर होगा आर प्रज्ञानंद ने। तो भारत के जूनियर शतरंज खिलाड़ी हैं ये आर प्रज्ञानंद, और इन्होंने लंदन में आयोजित लंदन चेस चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है। और बीस जुलाई को हम वर्ल्ड चेस डे मनाते हैं। याद रखना Magnus Carlsen world chess champion है अभी वर्तमान में, नॉर्वे के हैं ये। और भारत के अभी पैंसठवें ग्रैंड मास्टर कौन बने थे? रौनक साधवानी, ये नागपुर से है। और अभी नागपुर से हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी है, फोर्टी सेवेंथ नंबर के हैं। उनका नाम क्या है ये आप लोग मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में, देखते हैं किस किस को पता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना ही चाहिए। फिर है अभी एक सौ पचास रणजी मैच खेलने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन बने हैं? तो आंसर होगा वसीम जाफर। तो वसीम जाफर एक सौ पचास रणजी मैच खेलने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं। तो अभी जलवायु प्रदर्शन सूचकांक जारी किया गया, उसमें भारत कौन से स्थान पर रहा? सही उत्तर होगा नौवें स्थान पे। तो अभी आपको पता है यूनाइटेड नेशन जलवायु शिखर सम्मेलन कहाँ पे हुआ था दिसंबर में? स्पेन के मैड्रिड में, जो कि पहले चिले में होने वाला था लेकिन चिले ने मना कर दिया तो स्पेन के मैड्रिड में हुआ। और उसी सम्मेलन में जलवायु प्रदर्शन सूचकांक यानी कि क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी किया गया और भारत इस इंडेक्स में पहली बार टॉप टेन में आया। कौन सा स्थान मिला इसे? नौवां स्थान मिला। याद रखना इसमें पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पे कोई भी देश नहीं है। चौथे स्थान पे स्वीडन है और पांचवें पे है डेनमार्क और भारत है नौवें स्थान पे। और आपको याद हो तो इससे फर्स्ट वाले पार्ट में ही अपन ने पढ़ा था कि इसी सम्मेलन में ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स भी आया था, उसमें भारत पांचवें स्थान पे था और टॉप किया था उसको जापान ने। फिर है अभी एक रिपोर्ट आई है और उसमें बताया गया है कि दो हज़ार अठारह में दुनिया भर में सर्वाइवल कैंसर से सबसे ज़्यादा किस देश में मौतें हुई है? तो आंसर होगा भारत में। तो जर्नल लेसेंट ग्लोबल ने एक रिपोर्ट जारी की है और उसमें बताया है कि दो हज़ार अठारह में सर्वाइकल कैंसर से दुनिया भर में सबसे ज़्यादा साठ हज़ार महिलाओं की मौत हुई है भारत में। याद रखना वर्ल्ड कैंसर डे हम कब मनाते हैं? चार फरवरी को, जिसकी थीम रही थी I am and I will. फिर है अभी किसे घाना में भारत का अगला उच्चायुक्त हाई कमिश्नर नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा श्री सुगंध राजाराम को। घाना एक अफ्रीकन देश है, कैपिटल इसकी अकरा है, करेंसी है घनेयन केडी। फिर है अभी अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस, इंग्लिश में बोलेंगे यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे, कब मनाया गया? आंसर होगा बारह दिसंबर को। इसकी थीम भी थी कीप the promise. बारह दिसंबर को याद रखना अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ न्यूट्रलिटी भी हमने मनाया था।
फिर है अभी जो प्यूमा नाम का ब्रांड है उसने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो आंसर होगा सुनील छेत्री को। भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान है सुनील छेत्री और इन्हीं को प्यूमा ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और इससे पहले फर्स्ट वाले पार्ट में अपन ने देखा था कि सुनील शेट्टी अभी नाडा यानी कि नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। वरुण धवन आपके रिबॉक के ब्रांड एम्बेसडर हैं ही सही, कैटरीना भी रिबॉक की है। टाइगर श्रॉफ अभी जापान की एक आसिक्स नाम की शूज की कंपनी है, उसके भारत में ब्रांड एम्बेसडर हैं। फिर है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए भारत की जी डी पी ग्रोथ rate कितना रहने का अनुमान लगाया है? तो आंसर होगा पाँच पॉइंट एक परसेंट। ए डी बी ने पहले छह पॉइंट पाँच परसेंट कहा था, लेकिन अभी उसे घटा करके पाँच पॉइंट एक परसेंट कर दिया है। एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करेंगे, स्थापना नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में हुई, हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है और इसके नए अध्यक्ष अभी नियुक्त कर दिए गए हैं। कौन? मसात्सुगु आसाकावा। ये दसवें नंबर के इसके प्रेसिडेंट होंगे। अभी सोलह जनवरी को अपना पद संभालेंगे जब ताकेहिको नाकाओ पद से हट जाएंगे। फिर है भारत को तेल आपूर्ति करने के मामले में किसने कुवैत को पीछे छोड़ दिया है? तो आंसर होगा अमेरिका ने। तो भारत को कच्चे तेल की आपूर्ति यानी कि सप्लाई करने के मामले में अमेरिका कुवैत को पीछे छोड़ करके छठवें नंबर पर पहुंच गया है। अच्छा, अगर बात करें भारत को कच्चे तेल सप्लाई करने के मामले में सबसे बड़ा सप्लायर कौन है? तो याद रखना इराक है। और भारत जो है ना वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का तीसरा सबसे बड़ा कंज्यूमर यानी कि उपभोक्ता है दुनिया में। तो भारत को सबसे ज्यादा कच्चा तेल कौन सप्लाई करता है? फर्स्ट नंबर पे इराक, सेकंड पे सऊदी अरब, थर्ड पे नाइजीरिया, फोर्थ पे यू ए ई, फिफ्थ पे वेनेजुएला और अब छठवें पे आ गया है अमेरिका। फिर है अभी दुनिया के पहले पूरी तरह से इलेक्ट्रिक वाणिज्यिक विमान का परीक्षण कहाँ किया गया? तो आंसर होगा कनाडा में। तो ये विश्व का पहला है जो पूरी तरह से इलेक्ट्रिक यानी कि बैटरी से चलता है और इसका पहली बार परीक्षण किया गया, या यूं कह दूं इसने पहली बार उड़ान भरी कनाडा में। अच्छा, कनाडा में कहाँ? कनाडा के वैंकूवर शहर में। और आपने पढ़ा होगा शायद इससे पिछले वाले पार्ट में बताया था मैंने आपको कि नासा ने भी अपने इलेक्ट्रिक विमान का परीक्षण किया था, उसका नाम था X fifty seven Maxwell. लेकिन ये जो है ये वाणिज्यिक है, कमर्शियल है, वो अपना नासा का खुद का पर्सनल था। तो इसीलिए मैं इसको बोल रहा हूं कि दुनिया का पहला इलेक्ट्रिक कमर्शियल विमान। फिर है उत्तर प्रदेश के नौगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? तो आंसर होगा सिद्धार्थ नगर रेलवे स्टेशन। तो उत्तर प्रदेश में है ये नौगढ़ रेलवे स्टेशन जो अब जाना जाएगा सिद्धार्थ नगर रेलवे स्टेशन के नाम से। फिर है अभी किस राज्य ने वर्ल्ड हैबिटेट पुरस्कार जीता है? तो आंसर होगा उड़ीसा ने। तो उड़ीसा ने अपने जगह मिशन के लिए ये वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड जीता है। अब ये जगह मिशन क्या है? तो इस मिशन का मेन उद्देश्य है जो कि झुग्गियों में लोग रहते हैं ना, जो जिनके पास आवास नहीं है या फिर झुग्गी वाले जो छोटे छोटे मकान हैं, उनको रहने योग्य आवास में बदलना, ये है जगह मिशन। उड़ीसा की बात करेंगे, कैपिटल भुवनेश्वर है, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं और गवर्नर हैं गणेशी लाल।
फिर है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कितनी स्मारकों को मस्ट सी यानी कि अवश्य देखें इसके रूप में विकसित किया है? तो आंसर होगा एक सौ अड़तीस। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने एक सौ अड़तीस स्मारकों को मस्ट सी स्मारकों के रूप में चिन्हित किया है। मस्ट सी मतलब आ, हम लोगों को इसे बिल्कुल देखना चाहिए, इतनी स्मारकों को इन्होंने सेलेक्ट करके चिन्हित किया है। आपको बता दूं भारत में अड़तीस वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है, जिनमें से बाईस सांस्कृतिक स्थल है, जिनमें इमारतें और गुफाएं शामिल है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करेंगे, इसकी स्थापना अठारह सौ इकहत्तर में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके संस्थापक कौन थे? अलेक्जेंडर कनिंघम। फिर है इसरो कहाँ पे अपने तीसरे रॉकेट लॉन्च पैड की स्थापना करेगा? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। तो इसरो तमिलनाडु के थुथुकुडी जिले के पर्वतीय गांव कुलशेखरापट्टिनम में तीसरे रॉकेट लॉन्च पैड की स्थापना करेगा। अच्छा, अगर ये तीसरा है तो इसके दो लॉन्च पैड कहां पर है? तो आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में है। फिर है फिक्की इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड दो हज़ार उन्नीस में किसे sports person of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही उत्तर होगा उपर्युक्त दोनों, रानी रामपाल और सौरभ चौधरी। तो महिला हॉकी टीम की कप्तान है रानी रामपाल और निशानेबाज है सौरभ चौधरी। इन दोनों को फिक्की इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड दो हज़ार उन्नीस में sports person of the year award से सम्मानित किया गया है। फिक्की की फुल फॉर्म क्या होती है? Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. फिर है अमेरिका की टाइम मैगजीन ने किसे दो हज़ार उन्नीस का पर्सन ऑफ the year चुना है? सही उत्तर होगा ग्रेटा थनबर्ग को। तो अमेरिका की टाइम मैगजीन ने स्वीडन की ग्रेटा थनबर्ग को दो हज़ार उन्नीस का पर्सन ऑफ the year चुना है। सोलह साल की है मात्र ग्रेटा थनबर्ग और ये सम्मान पाने वाली सबसे कम उम्र की बन गई है इस तरह से। और आपको याद भी होगा अभी ग्रेटा थनबर्ग को अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार भी मिला था। इनके साथ कैमरून की एक शांति राजदूत डिविना मलूम को भी मिला था ये पुरस्कार। कौन सा? अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार। इसके अलावा ग्रेटा थनबर्ग को राइट लाइवलीहुड अवार्ड, जिसे ऑल्टरनेट नोबेल प्राइज भी कहते हैं, वो भी मिल चुका है। फिर है भारतीय टीम के कौन से खिलाड़ी, स्पेनिश एक फुटबॉल क्लब है ला लीगा, उसके ब्रांड एम्बेसडर बनने वाले पहले गैर फुटबॉलर बन गए हैं? तो आंसर होगा रोहित शर्मा। गैर फुटबॉलर मतलब हो गया अभी तक जो भी इसके ब्रांड एम्बेसडर बनते थे वो फुटबॉल ही खेला करते थे या उस फुटबॉल से जुड़े हुए थे, लेकिन रोहित शर्मा तो क्रिकेट खेलते हैं, तो इस तरह से इनको बोला गया है गैर फुटबॉलर। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट होगा, इसे याद रखना। फिर है किस महिला टेनिस खिलाड़ी को W T A player of the year चुना गया है? तो आंसर होगा एशले बार्टी। तो ऑस्ट्रेलिया की महिला टेनिस प्लेयर है ये एशले बार्टी और इनको W T A player of the year चुना गया है। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि एशले बार्टी जो है ऑस्ट्रेलिया का सर्वश्रेष्ठ खेल सम्मान the don, ये भी इनको मिल चुका है। और दो हज़ार उन्नीस का कौन सा grand slam? French Open grand slam भी इन्होंने जीता था।
फिर है सी बी एस बैंक के नए एम डी सी ई ओ कौन बन गए हैं? आंसर होगा राजेंद्र चिन्ना वीरप्पन। तो सी बी एस बैंक ये एक प्राइवेट सेक्टर बैंक है और इसके एम डी सी ई ओ बन गए हैं राजेंद्र चिन्ना वीरप्पन। ये जो सी बी एस बैंक है ना, इसे पहले कैथोलिक सीरियन बैंक के नाम से जाना जाता था। और एक्चुअली राजेंद्र चिन्ना वीरप्पन इसके मतलब सी एम डी सी ई ओ पहले से ही थे, लेकिन अभी इनका कार्यकाल पूरा हो गया और इनको फिर से पुनः नियुक्त किया गया, इसलिए इनका नाम न्यूज़ में था। सी बी एस बैंक का हेडक्वार्टर केरल त्रिशूर में है और याद रखना केरल त्रिशूर में ही आपके धन लक्ष्मी बैंक का हेडक्वार्टर भी है। और ऑप्शन बी है एस एस मल्लिकार्जुन, ये पंजाब नेशनल बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर बने थे। रवनीत गिल यस बैंक के सी ई ओ है। सुमंत कथपालिया इंडसइंड बैंक के एम डी सी ई ओ बने थे। फिर है सत्रहवें बायो एशिया दो हज़ार बीस the global bio Asia forum में पार्टनर कंट्री कौन सा होगा? आंसर होगा स्विट्जरलैंड। तो हैदराबाद में आ, अगले साल यानी कि सत्रह से उन्नीस फरवरी तक होगा ये बायो एशिया दो हज़ार बीस और ये इसका सत्रहवां संस्करण होगा। इसमें स्विट्जरलैंड पार्टनर कंट्री हो गया और थीम होगी इसकी टुडे फॉर टुमारो। फिर है अभी विश्व की सबसे शक्तिशाली सौ महिलाओं की सूची जारी की गई है, उसमें कितनी भारतीय महिलाएं शामिल है? आंसर होगा तीन। तो फोर्ब्स की विश्व की सबसे शक्तिशाली सौ महिलाओं की सूची आई है, उसमें तीन भारतीय महिलाएं हैं। कौन कौन है वो? तो एक तो हमारी केंद्रीय वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन जी, थर्टी फोर्थ नंबर पर रखा है इनको। एक है एच सी एल कॉर्पोरेशन की सी ई ओ रोशनी नादर मल्होत्रा और एक बायोकॉन के संस्थापक किरण मजुमदार शॉ है। अच्छा, पहले नंबर पे कौन है? पहले नंबर पे यानी कि दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिला है एंजेला मर्केल, जर्मन चांसलर है ये। सेकंड नंबर पे है यूरोपियन सेंट्रल बैंक के अध्यक्ष क्रिस्टीन लेगार्डे और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना जी भी इसमें है, इस सूची में उनतीस नंबर पे है वो। फिर है अभी राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस यानी कि नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे, ये हमने कब मनाया? ये हमने अभी चौदह दिसंबर को मनाया था। अच्छा याद रखना ये तो नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे है जो हमने चौदह दिसंबर को मनाया। एक नेशनल कंजर्वेशन डे भी होता है जो हम अट्ठाईस जुलाई को मनाते हैं। फिर है किस राज्य में वर्चुअल पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया गया है? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश में। तो अभी तेरह दिसंबर को ही आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस आर जगन मोहन रेड्डी ने आंध्र यूनिवर्सिटी में वर्चुअल पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया है। अच्छा, इसी तरह से आप याद रखना पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने भी भारत का पहला वर्चुअल कोर्ट स्थापित किया था। कहाँ पे? फरीदाबाद में। आंध्र प्रदेश की अभी देखो कैपिटल की बात करेंगे तो हैदराबाद है, लेकिन प्रस्तावित कैपिटल अमरावती है। मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी, गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंद्रन। और भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य भी आपका आंध्र प्रदेश ही है। फिर है अभी माराकेच फिल्म फेस्टिवल में सम्मानित होने वाली पहली भारतीय कौन बन गई है? तो आंसर होगा प्रियंका चोपड़ा। तो मोरक्को में आयोजित माराकेच फिल्म फेस्टिवल में प्रियंका चोपड़ा सम्मानित होने वाली पहली भारतीय सेलिब्रिटी बन गई है। और अभी पिछले वाले यानी कि फर्स्ट वाले पार्ट में मैंने आपको बताया था कि यूनिसेफ ने भी प्रियंका चोपड़ा को डेनी काये ह्यूमैनिटेरियन यानी कि मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया था।
फिर है अभी किस स्टार्टअप ने स्पेस ऑस्कर पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा ब्लू स्काई एनालिटिक्स ने। तो गुरुग्राम का है ये स्टार्टअप ब्लू स्काई एनालिटिक्स, और इसने जूरी नाम का एक एप्लीकेशन बनाया था और उसी के लिए सोशल एंटरप्रेन्योरशिप कैटेगरी में स्पेस ऑस्कर नाम से प्रसिद्ध कॉपरनिकस मास्टर अवार्ड जीता इसने। अच्छा, जूरी नाम का एप्लीकेशन जो इसने बनाया, इससे होगा क्या? तो इससे खेतों में जो आग लगाई जाती है यानी कि पराली जो जलाई जाती है उसकी घटनाओं का पता लगाने और निगरानी करने के लिए इसे बनाया गया है।